Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज हम बना रहे हैं पुए अपने घर पे। तो पुए बनाते वक्त मैंने सोचा कि क्यों ना आपके साथ वीडियो शेयर की जाए, तो मैंने वीडियो भी बना ली है। तो सबसे पहले मेन प्रोसेस जो करना है हमें वो चीनी और गुड़ का करना है। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ सौ ग्राम चीनी एक कप पानी में गला दी है और 50 ग्राम गुड़ गला दिया। तो ये अच्छे से गल गए हैं, घुल गए हैं एकदम। पानी को छान लेंगे। तो मैंने पानी भी छान लिया है। एक बाउल लेंगे और बाउल में आटा डालेंगे। तो गेहूँ का आटा मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे। तो गेहूँ का आटा मैंने ले लिया है, चार चम्मच बड़े चम्मच है ये। और अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे। एक साथ पानी अगर आप डाल देंगे ना तो क्या होगा कि गुठलियाँ बन जाएँगी, लम्स पड़ जाएँगे और पुए आपके अच्छे नहीं बनेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और आप इसकी कंसिस्टेंसी देखते रहें, वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपके पुए अच्छे बने। इसी तरीके से मैं इसको मिक्स करती रहूँगी और आप देख रहे होंगे कि बिल्कुल बढ़िया कंसिस्टेंसी एकदम तैयार हो गई है पुए बनाने के लिए। एकदम रिबन वाली कंसिस्टेंसी में इसका जो बैटर है ना वो आ गया है। तो पुए बनने के लिए तैयार है ये। और मैंने गैस पर पैन रख दिया है, पैन में ऑयल डाल दिया है, वो भी अच्छे से गर्म हो गया है, तेज़ गर्म हो गया है। तो गैस का फ्लेम एकदम सिम कर देंगे और किसी चमचे या कटोरी से भर के एक साथ थोड़ा ऊपर से डालेंगे। बी केयरफुल होकर के डालें ताकि आप जले नहीं। तो बिल्कुल एक ही साइज के पुए बनेंगे जब आप इसको भर के डालेंगे किसी भी मेजरिंग से। तो ये देखिए बिल्कुल बढ़िया एकदम पुए बन रहे हैं। बीच बीच में गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे, फुल नहीं करना है। अगर बहुत ज़्यादा फुल कर लेंगे तो आपके पुए ना बाहर से जल जाएँगे और अंदर से अच्छे से सिक नहीं पाएंगे और ये टाइट भी हो जाएंगे। तो हमें इनको क्रिस्पी हल्का सा सॉफ्ट सा अंदर से बनाना है, बाहर से क्रिस्पी होना है इनको। तो ये बढ़िया से एकदम क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बन कर के तैयार हो रहे हैं। और ये देखिए बिल्कुल बढ़िया तरीके से फ्राई हो गए हैं। तो इनको निकाल लेंगे। बाकी के पुए भी हमने इसी तरीके से फ्राई किए हुए हैं। तो सारे पुए हमारे अच्छे से फ्राई हो गए हैं और पुए बन करके एकदम तैयार हैं। तो फटाफट से क्यों ना ठंडी ठंडी रबड़ी के साथ सर्व कर दिया जाए। तो मैंने यहाँ पे ठंडी ठंडी रबड़ी ली है, घर पर बनाई हुई है ये। और ठंडी रबड़ी के साथ पुए बहुत ही टेस्टी लगते हैं। सो फ्रेंड्स, आप भी बनाइए, खाइए। और अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया ना, प्लीज़ अपने फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। और आपके पुए कैसे बने हैं तो ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइए। एक बार फिर मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ। Thanks for watching the video.